नमस्कार प्रेशिक्षारदियों आप सबी को इनने वो इसका बहुत-बहुत स्वागत है। आप सुन रहे हैं लगातार ये सामुदाइक स्वास्त प्रशिक्षन कारिक्रम के अंतरगत जो प्रैक्टिकल मैन्वल बाग्टू जो मात्र एवं शिशु स्वास्त कारिक्रम और उसके जो टॉपिक्स हैं गर्बिने मा की देखबाल, प्रसव पस्चात देखबाल, परिक्षन एवं देखबाल, मान लीजिए आस्पताल पहुंचने से पहले ही डेलवरी हो गया हो, रास्ते में हुआ हो या घर पर ही हुआ हो, घर पर होने का कारण हो सकते हैं, जिससे ट्रैंस्पोर्टेशन ठीक नहीं हो, या समय पर पैसों का इंतजाम नहीं हुआ हो, या कुछ और कारण हो, जिसके कारण घर पर ही या अस्पताल पहुंचते पहुंचते ही अगर डेलवरी हो गया हो, तो उसके लिए स्वास्तकारी करता होने के नाते, आप किस तरह से माता का एवं शिशु का परिक्षन करें और देखबाल करें, वो आज हम इस वीडियो के दोर स्वास्तकारी करता की विशिष्टकारी, महिला अगर स्वास्तकारी करता हो, तो बहुत ही अच्छी बात है, कि वो सारा जो डेलवरी साथ में रहे कर अपना सयोग कर सकती हैं, और उन्हें मदद कर सकते हैं, हर एक लेवल पे, कि तापमान, श्वसंधर और ये सारे देख सक सकती हैं, और योनी स्ट्राव को भी चेक कर सकती हैं, लेकिन अगर पुरुष कम्निटी हेल्थ वर्कर हो, तो वो अपने साथ कोई महिला को साथ में लेले, या परिवार में ही कोई महिला हो, तो उनका मदद के अनुसार ये योनी स्ट्राव या परवेजैनल प्रसव में मदद करें, और शरीर की तापमान, श्वसंदर, योनी स्ट्राव आधित चेक करें, मा का टेमपरेचर कितना है, ज्यादा तो नहीं है या कम है, और उनका रिस्परेटरी रेट कैसी है, और योनी स्ट्राव आधिक हो रहा है या कम हो रहा है, ये सारे चेक करें और प्रसव का जो स्तान है वो सुका सफाई होनी चाहिए और वहां पर कोई सफाई युक्त चादर बिचाएं और रबर शीट भी नीचे की और बिचाएं और जब प्रसव हो जाता है तो आदा गंटे के अंदर अंदर शिशु को संपान कराने की शुरू कराएं और इसके बिच ही हो सके तो हास्पताल शिफ्ट कराएं घर में प्रसव अगर हो तो पांच चीजों को ध्यान रखना चाहिए यह हर स्वास्तकारी करता को हर समय यह पांच सी जो हम कहते हैं उसका पालन करें वह है क्लीन हैं यानि की स्वच हाथ और क्लीन सरफेस स्वच सता क्लीन ब्लेड स्वच ब्लेड और क्लीन कार्ड टाई जिससे भी हम बान देंगे जैसे दागा हो या रबर बैंड हो वो क्लीन होनी चाहिए और क्लीन कार्ड स्टम जो काटने के बाद जो नाबिनाल होता है उसको भी हमें क्लीन और हाईजन रखना चाहिए तो ये पांच चीजों को हर समय घर में प्रसव होने वाले माता और शिशू का स्वास्त रहने के लिए ये ध्यान रखने वाले बात हैं अगर डेलवरी नहीं हुआ इससे पहले ही आपको फून आया क्योंकि आप स्वास्त कारे करता है तो लेबर पेंस आने के जिसमें नौजा शिशु आ सके उसके ऊपर कोई टावल बिचाएं दूसरी उसमें देख रहे हैं हमें दो टावल चाहिए मुलायम सी हो सूका हो और हलका सा गरम हो तो एक ट्रे में बिचाएं और हमें काड को टाई करने के लिए या तो दागा चाहिए और रबर बैंड भी च चाहिए और गुनगुना सा गरम पानी भी हमें चाहिए इसके अलावा हम कॉ प्तिन के दो सवायब सकते हैं और कातने के लिए सीजर चाहिए या ब्लेड हो और ब्लेड भी किलीन होनी चाहिए और निया भी ब्लेड हो तो भी उसे पहले से ही हम बॉइलिंग वाटर में एक बार निकाल के फिर उसे उपयोग करें तो यह सारे हम तयार रखें जैसे ही डेलवरी हो जाता है तो इस ट्रे में हम बेबी को रिसीव करें तो डेलवरी होते ही एक बार हम टाइम नोट करें कि किस समय में उसका जनम हुआ है और बर्त क्राई है य यह ध्यान रखना कि थाएं अगर रो लेता है तो सामानी परिचरीया जो रोटीन केर हमें करनी चाहिए रोटीन केर में पहले ट्रे मेरी सीव करते ही बेबी को ऊपर से Nacional के और यह सिरसे हमें रखना चाहिए ताकि वो हाइपो तर्मिया से बच सके क्योंकि नवजाद शिशु का अधिकतर टेंपरेचर जो है कम होने का चांसेस हैं क्योंकि उसका बॉडी सर्फेस ज्यादा होता है और हम उसे गरम ना रखे तो तुरंत ही हीट लॉस होती है बॉडी का हीट लॉस ह के हाइपो तर्मिया में पहुंच सकता है उसके बाद बुनियादी नवजात पुनर्जीवन करें मान लेजिए अगर बचा नहीं रोता है तो रिससिटेशन करें तो उसके लिए मैं आप सभी को अडवाइस करती हूं कि एक कोर्स होती है न्यूबॉर्ण रिससिटेशन के यह सबी कम्यूटी हेल्थ फरकर्स को यह भी साथ में कर लेना चाहिए ताकि होम डेलवरीस या रास्ते में होने वाले जो डेलवरीस होते हैं उसमें अगर शिशू तुरंत नहीं रोता है तो किस तरह से हम उसका पुनर्जीवन कर सकते हैं इसके बाद जब प्रॉपर अच पान का शीगर से ही आरम करना चाहिए जब शिशू का जनम हो गया उसके बद थर्ड मतलब डेलवरी का तीन स्टेज होते हैं पहला स्टेज फरस्ट स्टेज अफ लेबर होगा जिसमें बहुत ज्यादा पेंस होते हैं और सर्विक्स भी डाइलेट होती रहती है और सेकंड स स्टेज अफ लेबर में चिशू का जनम हो जाता है चिशू के जनम के बाद थर्ड स्टेज अफ लेबर इसमें अपरा बाहर आती है अपरा को हम प्लैसेंटा भी कहते हैं तो यह जब बाहर आने का जो है 15 से 20 मिनिट का समय होता है तो इसी अंतरगत अगर नहीं आया तो भी चित्र है यह फीटल सर्फेस है तो फीटल सर्फेस के साइड में आपको नाबी का जो नाल अम्लैकल कॉर्ड का लेंथ होती है और सारे मिम्ब्रेंस भी होंगे और यह पूरी कम्प्लीट है इस तरह से बाहर निकलना चाहिए मान लीजिए अगर कहीं पर भी तोड़ा सा पर उस्पताल लेकर जाना होगा और उसको क्लीन करवाना होगा नहीं करवाते हैं तो वह काफी दिनों तक यह योनी शूल या गरबाशे शूल होगा और साथ-साथ में बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होता रहेगा अब डेलवरी हो गया है और शिशु का भी जनम हो गया है स तो प्रसव पस्चात माता को होने वाले क्या समस्या हैं यह अभी हम देख रहे हैं एक है उदर एवं योनी शूल यह 24 गंटे के अंदर या पहले सप्ता में कभी भी हो सकता है इंफेक्शन अगर प्रहल जाता है अनहाइजनिक कंडिशन्स में या संक्रामिक होने के कारण करण ईबिए रिवरी समय अगर सपोर्ट नहीं देते हैं तो वजने और या परेनियं के पास या मौन्ले पेशन उस्व चिदर हो으ounding लेजाती कि पार बिखे आखे उस्प सवा गर हम सकिन और तो यह इंफेक्शन हो के और अलग तरह से यह वह बोगत दिकत कर सकत परंप प्रस्व पस्धात रेक्त्ष्ट्राओ के हैं और कि और अगतर प्रस्व पस्छात रख्ट्राओं कहेंगे 28 गंटे के करें 10ными Jackie争प दुल Means प う अगर रिचग गर नहीं है तो युझ एनीमिया और ये पांडरोम में किमह उसे उसे मा को ऑक्सिजन लेने में भी दिकत हो सकता है और कुन की कमी के कारण कभी कबार हमें ये भी देखने को मिलता है कि स्तन का जो प्रोडक्शन है वो भी कम हो जाता है इसके अलावा उच्छ तापमान ये टेंपरेचर जो है मा का 102, 103 या कभी कबार 105 तक पहुंच जाती है उसे ठीक ना करने से आगे जो है सूतिका ज्वर के कॉम्प्लिकेशन और बढ़ सकते हैं और वो है दूद अगर शिशू ने पिया तो शिशू को भी टेंपरेचर बढ़ कर उसको फीवर हो सकता है अनल औरिफाइस के पास से बाहर से बवासिर दिखने लगेंगे तो इसको भी ठीक से चेकप करवाना होगा वरना ये ब्लीडिंग पाइल्स में भी ब्लीड होता रहेगा खून बहती रहेगी और इसमें भी लंबा समय तक ना ट्रीट करने से अनीमिया में पहुंच सकता है और एक और कॉम्प्लिकेशन है प्लैसेंटल रिटेंशन जैसे मैंने कहा था कि शिशु का जन्यम के बाद अगर प्लैसेंटा पंदर से बीस मिनिट के अंदर नहीं आया और उसी में हो तो भी वो कंटिन्यूस ब्लीडिंग होता रहेगा और कॉन्ट्रेक्शन स्ठीक से ना अमान योनी पेशियां किस तरह से इसका अरेंजमेंट है और जब शिशु की डेलवरी हो रही हो तो इन सारे मानसपेशियों में प्रेजर आ सकती है और बाहर से स्वास्तकार्य करता अगर ठीक से सपोर्ट नहीं करें तो इस तरह से पेरिनियल टियर हो जाएगा और आगे ह करना बहुत जरूरी है और इस चिद्र में बाकी कॉंप्लिकेशन से हैं जैसे पहला है जो प्रसव पस्चात रक्तस्राओ जो कंटिनियूस रक्तस्राओ होती रहेगी तो दूसरा पिक्चर में आप देख रहे हो कि खून की कमी होने से किस तरह से हाथ पीलापन हो रहा है औ दूसरा हाथ पिंक है जिसमें खून अच्छा है और तीसरा पिक्चर आप देख रहे हो कि 105 फीवर तक चड़ सकते है मा को जिसको हम कहते है सूतिकाजवर और नीचे जो चित्र है यह पाइल्स है जो बावासिर एक या दो या चार भी हो सकते हैं और इसमें ब्लीडिंग प हो सकता है तो इन सारे कॉंप्लिकेशन में हम दिलवरी घर पर भी हो या रास्ते में हो फिर भी हमें मा और शिशु को हास्पतल तक लेकर जाकर इन सारे चीज़ों का चेक करवाना चाहिए हास्पतल लेकर जाने की क्या लाब है मा और शिशु दोनों को लाब है एक मा के लि प्रशय में कोई placenta के कोई भी parts return हो रहा है वो देखकर अगर है तो उससे साफ करेंगे perennial जो tear हो तो उस tear को suturing करके ठीक करेंगे complications से बचायेंगे आगे कोई complications हो उससे बचायेंगे और जहां पर हमें investigations की जरूरी हो तो वहां पर करवाएंगे अगर मान लिजे मां का RH negative है blood group और हमें तब हम मां का और शिशू का दोनों का blood grouping करवा कर आगे की management करने कर सकेंगे और स्तनपान को भी शुरू करवा सकेंगे अज शिशू के लिए क्या लाब हो सकते हैं शिशू की परिचरिया कर पाएंगे शिशू अगर mucus कुछ inhale कर रहा हो तो मुँ और नाग पूरा साफ करेंगे बहुत अंदर तक अगर कुछ amniotic fluid को aspirate किया हो तो उसे भी निकाल कर उसका श्वासनली को clear कर सकेंगे और उपर से नीचे तक शिशू क्या परिक्षन करें कि सिर कितनी head circumference normal है या नहीं उसके आंखे नाग और गर्दन ये हाथ और सारे किस तरह से है और कोई अबनॉर्मल्टी हो तो क्या कारण है आगे हम investigations करके उसका चेक कर सकते हैं और नाबिनाल को भी चेक करेंगे कि जो नाबिनाल को काट कर जो लेकर आए हैं उसके अंदर दो अंबलेकल आर्ट्री और एक अंबलेकल वीन होनी चाहिए तो वह है या नहीं वह चेक करेंगे और हर एक शिशु को हमें विटामिन के के injection देना होता है जनम के तुरंद बाद तो वो भी यहां पर देते हैं वन एमजी इंट्रमर्सकलर देते हैं विटामिन के और वाइटल्स चेक करेंगे जैसे कि हार्ट रेट कितना है शिशु का और रेस्परेटरी रेट कितना है टेमपरेचर कैसा है वो नॉर्मल है या अबनॉर्मल है वो देखकर उसके एकॉर्डिंग मैनेजमेंट कर पाएंगे और सब कुछ अगर टीक हो तो जब डिश्चार्ज करने के समय में उन्हें जिरो डोस के वैक्सिन्स यानि की BCG जो ट्यूबर क्लोसिस के लिए दिया जाता है और OPV जो पोलियो वाइरस के लिए और हेप्टाइटिस बी जो हेप्टाइटिस बी वाइरस के लिए ये तीन व कब होस्पितल आना है कैसे लक्षन को आप देखने के बाद होस्पितल लेकर आना है ये परिवार को और मा को समझा कर उन्हें डिश्चार्ज किया जाता है तो आपने इस वीडियो में यह देखा है कि होस्पितल पहुंचने से पहले ही अगर घर पर या रास्ते में और किस तरह से मा का एक्जामनेशन परीक्षन करना है और शिशु का परीक्षन करना है वो आपने देखा है और कैसे कॉम्प्लिकेशन मा को और शिशु को हो सकता है और उसको किस तरह से हॉस्पितल में ले जाने से विलाब हो सकेंगे वो आपने जाना है तो मैं आशा करती कि घर पर भी हो या रास्ते में पर भी हो वो आखिर हॉस्पतल लेकर ही आना पड़ेगा तो आप साथ में रहकर उनको हॉस्पतल ले आईए और सहयोग करिए धन्यवाद